cockroach भगाने का घरेलू नुस्खा। हाँ दोस्तों, अगरबत्ती में बस एक चीज़ मिलाने से आपका घर में कॉकरोच, घर में तो क्या आपका घर के बाहर भी नहीं दिखेगा। तो आज मैं चार तरीके आप सबके साथ शेयर करूँगी जो कि घर में ही हर किसी के किचन में रहता है, घर के चीज़ों से ही चार तरीके मैं दिखाऊँगी, जो भी आपको अच्छा लगे आप ऐसे कर सकते हो और कॉकरोच को हमेशा के लिए भगा सकते हो। तो चलिए पहले तरीका होगी, तो उसके लिए मैंने लिया है एक गिलास से थोड़ा कम ही लिया है पानी, नॉर्मल वाटर। अब उसमें मैं डाल दूँगी ये जो अगरबत्ती होती है ना, हर किसी के घर में होती है, आप कोई भी ब्रांड का जो भी आप अपने घर के लिए यूज़ करते हो वही अगरबत्ती ले लीजिए। और इस तरह से आप अगरबत्ती जो है ना ऊपर की पार्ट, उसको छुड़ा लेनी है। तो मैं इस तरह से छुड़ा रही हूँ। अगर आप चाहो तो इसका पाउडर भी बना सकते हो। अगर पाउडर बना लेते हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि मैं जो इस तरह से छुड़ा रही हूँ ना, इसके लिए आपको आधा घंटा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो अगरबत्ती है ये बहुत ही सख्त होता है और पानी में भी जल्दी घुलता नहीं है, इसीलिए इसको आधा घंटा रखना पड़ेगा। अब देखिए इसमें क्या मिलाऊंगी, ऐसा क्या मिलाऊंगी जो कि कॉकरोच को ज़रा सा भी अच्छा नहीं लगता है, वो एकदम से भाग जाता है हमेशा के लिए। ये देखिए दोस्तों, ये जो कर्पूर है ना, पूजा घर में जो यूज़ किया जाता है वही है। तो इस कपूर को आप पाउडर बना लीजिए और पाउडर बनाकर इसमें ऐड कर दीजिए। तो मैंने चार अगरबत्ती लिया है, तो चार अगरबत्ती के लिए आप चार ही चार टिकिया कपूर लीजिए और पाउडर बनाकर इसमें मिला लीजिए। अब देखिए दोस्तों, मैंने आधा घंटा के लिए रख दिया था ताकि ये अच्छे से पानी में घुल मिल जाए। अब ये अच्छे से घुल मिल गया है। अब अगर आपकी जो अगरबत्ती है ना, अगर थोड़ा सा भी दरदरा रहता है तो आप इसको छान कर ये जो स्प्रे बोतल है, स्प्रे बोतल में डाल सकते हो, क्योंकि अगर दरदरा रहता है ना तो पाइप में अगर अटक जाएगा तो स्प्रे अच्छा नहीं होगा। इसीलिए मैं कह रही हूँ अगर आप छान लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब चलिए थोड़ा सा लिया है मैंने कॉटन और इस रुई में मैं डाल दूँगी इस लिक्विड को। अब जहाँ जहाँ कॉकरोच रहता है और कॉकरोच अंडे भी देता है बहुत सारा, तो जहाँ जहाँ कॉकरोच रहता है उसी जगह पे इस तरह से रुई को भिगो कर रख दोगे और ये धीरे धीरे देखोगे cockroach वहाँ से एकदम गायब हो जाएगी। और ये जो स्प्रे बोतल में रखा हुआ है ना, आप हर रोज़ एक बार करके स्प्रे कर सकते हो और इसमें कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगी, बच्चे की हो या फिर बड़ों की हो, कुछ भी नहीं होता है दोस्तों, क्योंकि ये कोई केमिकल नहीं है, ये घर के चीज़ों से ही बना हुआ है और ये सब चीज़ तो हम घर में रखते ही हैं, आसानी से ये सब कर सकते हो। चलिए अब देख लेते हैं अगली तरीका, यानी कि तरीका नंबर दो। तो यहाँ पे मैंने लिया है शुगर और इस चीनी को ऐसे ही नहीं यूज़ करना है, इसका पाउडर बनानी है। तो मैंने एक चम्मच लिया है चीनी, चीनी का पाउडर। आप देखिए इसमें क्या मिलाऊँगी कि आपका घर से cockroach हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है। तो यहाँ पे ले लेनी है जो कैरम खेलने की पाउडर होती है ना, बोरिक पाउडर वही है। तो एक चम्मच चीनी के लिए एक चम्मच पाउडर लेना है, बराबर मात्रा में लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। अब इस तरह से अच्छे से मिला लेनी है। आप देखिए दोस्तों, चीनी इसलिए दिया गया है कि चीनी खाने के लिए जब cockroach आता है तो उस वो क्या खाता है, वो खाता है बोरिक पाउडर। अगर बोरिक पाउडर ज़रा सा भी उसके पेट के अंदर जाएगा ना तो वो ऐसे आपके किचन से, घर से ऐसे भागेगा कि आपका घर का आसपास भी नहीं आएगा। तो इस तरह से आप उसी पाउडर को छिड़का सकते हो जहाँ से आता जाता रहता है, या फिर जहाँ पे आपको लगे कि यहाँ पे cockroach आता जाता रहता है रहता है, तो इस तरह से आप पाउडर को छिड़का के रख सकते हो और इसमें किसी का नुकसान भी नहीं होगा दोस्तों। बाज़ार से जो हम खरीद के लाते हैं केमिकल, उससे खतरा हो सकते हैं जिसके घर में बच्चे होते हैं। चलिए अब देख लेते हैं तरीका नंबर थ्री। तो यहाँ पे मैंने लिया है जो नेप्थलीन होती है ना, कपड़े में देने वाली, अलमीरा में रखते हैं, वही नेप्थलीन लिया है। दो गोलियाँ लिया है। अब दो गोली दो गोलियाँ नेप्थलीन के लिए मैं ले लूँगी दो टिकिया इस कपूर। तो कपूर मेरे पास दो गोलियाँ, दो नहीं थी, एक ही है, तो अब यहाँ पे मैं एक ही डालूँगी। लेकिन आप अगर बनाते हो तो दो कपूर के लिए दो नेप्थलीन यूज़ करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है बराबर मात्रा में। अब इसका पाउडर बनाना है, आपको जैसे सुविधा लगे उस तरह से आप पाउडर बना सकते हो। तो चलिए मैं इस तरह से पाउडर बना लिया है। अब इस पाउडर को क्या करूँगी, कैसे यूज़ करना है cockroach के लिए, ठीक है। कपूर और नेप्थलीन की जो एक स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होती है ना, वो cockroach को ज़रा सा भी अच्छा नहीं लगता है, वो इसके स्मेल में ही भाग जाता है। और अगर वो वो थोड़ा सा भी खा लेगा ना तो एकदम से सपा चट हो जाएगा आपके घर से cockroach. तो इस तरह से मैंने पुरिया बना लिया है और पुरिया बनाने के बाद इसको छेद करनी है, तो किस तरफ से छेद बनानी है चलो वो भी मैं दिखा देती हूँ। बहुत ही आसान तरीके से आप इस तरह से पुरिया बना सकते हो और नीचे की साइड इस तरह से बड़े-बड़े छेद करोगे तो ही इसके अंदर की जो स्ट्रॉन्ग गंध है वो निकल के आएगा। और आप अगर इस तरह से पुरिया बनाना नहीं चाहते हो तो जो मैंने कागज़ में रखा है ना उसी तरह से आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
যদি পুরোটা বন্ধ করতে না চাও, ফুটো করতে না চাও, সেক্ষেত্রে তোমরা এভাবেও কাগজটাকে রেখে দিতে পারো, একটুখানি খোলা রেখে ছেড়ে দিতে পারো।
आपका घर में जहाँ पे cockroach रहता है आप इस तरह से रख सकते हो और देखोगे धीरे धीरे आपका घर से एकदम से दूर हो जाता है, चला जाता है। आपका घर में क्यों, आपके घर के आसपास भी नहीं दिखेगा ये cockroach. अब चलिए उसी जो पाउडर था ना, वही पाउडर थोड़ा सा रख दिया था मैंने। अब उसी पाउडर को स्प्रे बोतल में डाल दिया है। कोई भी स्प्रे बोतल हो चलेगा, कॉलिन की हो या फिर जो चश्मे में देने वाली पानी होता है ना, तो उसकी बोतल में भी दे सकते हो, जैसे कि मैंने दिया है वही बोतल में चश्मे वाला जो पानी होता है उसी बोतल में मैंने डाला है। और थोड़ा सा पानी डाल दूँगी क्योंकि थोड़ा सा पाउडर था इसलिए थोड़ा सा पाउडर देना होगा। अब देखिए ये स्प्रे बोतल में डालने के बाद आपको जहाँ में लगे कि cockroach आता जाता रहता है या फिर cockroach अंडे दे रखा है, तो उसी जगह पे आप हर रोज़ एक बार करके स्प्रे कर दोगे तो देखोगे आपके घर से जो cockroach है ना वो एकदम से गायब हो जाएगी। और सिर्फ cockroach ही क्यों, जो तरीका मैं जितना भी तरीका मैंने दिखाया है ना, हर तरीके आपका cockroach नहीं, छोटे-मोटे जो कीड़े बगड़े होते हैं ना, तो वो भी गायब हो जाएगा, वो भी एकदम से चला जाता है। बहुत ही बढ़िया ये तरीका है। वीडियो अगर ज़रा सा भी अच्छा लगे तो छोटा सा एक लाइक देकर चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।